कहते हैं जरूरत से ज्यादा होशियारी भारी पड़ती है। क्या कुछ ऐसा ही होगा मलेशिया के PM के साथ? क्योंकि यहाँ से भारत से जाते जाते उन्होंने अमेरिका को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया है। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ पोलैंड में भारतीय PM मोदी पहुंचे और बड़ा ही जोरदार स्वागत हुआ पोलैंड में PM मोदी का। पर सवाल ये उठता है कि क्या रूस नाराज होगा भारत से? जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर ये देश देख रहे हैं पोलैंड। पोलैंड और भारत का एक बहुत ही खासा रिश्ता रहा है और एक ऐसा रिश्ता रहा है जिसको अभी भी पोलैंड के लोग मानते हैं। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं, बारिश में PM मोदी एक स्मारक पर पहुंचे हैं। ये स्मारक है महाराजा दिग्विजय सिंह का, जिनको जाम साहब भी कहते थे और ये गुजरात के नवानगर के राजा थे। इस स्मारक पे पहुंचने का एक बहुत बड़ा कारण है। अगर इतिहास में देखेंगे तो इतिहास में ये वो जगह है जो ये बताता है कि पोलैंड के लोगों ने याद रखा है। दरअसल एक समय आया जब पोलैंड के ऊपर जर्मनी के हिटलर ने और USSR के स्टालिन ने दोनों तरफ से हमला कर दिया। तब बहुत सारे लोग पकड़े गए, बहुत सारे कैदी बनाए गए। ज्यादातर कैदी उनमें से यहूदी थे और उन कैदियों को फिर एक जगह बंदी बनाकर रखा जाता था। फिर चीजें बदली और हिटलर ने स्टालिन को भी धोखा दे दिया और USSR पर हमला कर दिया। USSR ने जाकर फिर हिटलर के खिलाफ बने हुए ग्रुप को ज्वाइन कर लिया और फिर हमले शुरू हो गए। उस समय USSR ने बंदी कैदियों को रिहा कर दिया और उन कैदियों को इधर उधर जाने के लिए कह दिया गया। ट्रेनों में करीब 20 लाख कैदियों को कभी आर्कटिक के क्षेत्र में तो कजाकिस्तान के क्षेत्र में अलग अलग जगहों पर भेजा जाने लगा। पोलैंड की जो एम्बेसी यहाँ चलती थी भारत में, उसमें उन्होंने मदद मांगनी शुरू करी ब्रिटिश सरकार से, पर ब्रिटिश सरकार ने कहा कि नहीं जी, हम नहीं लाएंगे और बहुत कड़ी शर्तें कर दिया कि यहाँ पर कोई शरणार्थी नहीं आ सकता है। फिर यहाँ पर जो कॉन्सुलेट था, इन्होंने यहाँ के राजा महाराजाओं से संपर्क करना शुरू कर दिया और उनसे कहना शुरू कर दिया कि आप हमारी मदद कीजिए। तब गुजरात के इस महाराजा ने हामी भरी और गुजरात के महाराजा के हामी भरने के बाद 500 बच्चों के लिए खास तौर पर बनाए गए जगह, इसके अलावे 5000 बड़ों के लिए शरणार्थी कैंप्स बनाए गए। 500 बच्चे अनाथ बच्चे थे जिनका कोई भी नहीं। तब महाराजा ने ये कहा था कि ये मत समझना कि तुम अकेले हो, तुम मेरे बच्चे हो और इनके आने पर भोज की व्यवस्था करी थी, खाने पीने की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था। और सबसे अच्छी बात क्या है, पोलैंड के बच्चे अपने स्वाद का खाना खाएं, इसके लिए इन्होंने पोलैंड से मंगवाया था रसोईया। इसके अलावे इनके लिए खास पोलैंड से शिक्षक मंगाए गए थे। इनकी जो किताबें थी पोलैंड के इतिहास की, वो इनको मुहैया कराई गई थी ताकि ये अपनी मातृभूमि से जुड़े रहें। अब आप सोच सकते हैं आज की डेट में क्या होता है, एक बार जो घुस गया उन बच्चों को फिर अपनी हिसाब से ट्रेन करना शुरू कर देते हैं, अपने कल्चर में ढालना शुरू कर देते हैं, अगर कहीं ऐसा मौका मिलता है तो भी। पर भारत के इस महाराजा ने उस समय ऐसा कुछ नहीं किया। जब विश्व युद्ध शांत हुआ तो बहुत सारे लोग वापस आ गए। और ये कोई कहानी नहीं है, स्क्रीन पर एक शख्स को देख रहे हैं आप, ये वो शख्स हैं जिनके पिता महाराजा के इस नवानगर में बच्चे के तौर पर थे। इन्होंने अपने पिता से वो सारी कहानियां सुनी हैं, इस बात को इन्होंने कहा। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इनको। यहाँ पर इन्होंने स्पीच भी दी
My name is Tomek Gutowski. I'm a son of Roman Gutowski, the one of the Maharaja children. My father was survived from Russia, and then he came being adopted by good Maharaja in Balachadi in Jamnagar, India. So I'm here because of Maharaja, we can say that.
So how do you look at the connect? Because you spoke in front of the Prime Minister as well.
No, it was a huge honor to me because it was a legacy of entire my being. I'm here because of Maharaja, because of my father. And when I was a kid, I have heard all the stories about India, and that's why I was explaining in Polish to other people. I had at home the Book of Jungle, because the Book of Jungle was the stories of my father from India, and he was always, however, it was a horrible time. He lost the contact of his mother and father and sisters. He was an orphan there, but he was so proud, so happy, so joyful. Whenever he was talking about India, he was always opening a heart. So I had
और ये वीडियो भी खूब वायरल हो रही है कि PM मोदी ने इनके माइक को ठीक करने की कोशिश की। हालांकि PM मोदी जब यहां पहुंचे तो इनका बड़ा ही बढ़िया से स्वागत हुआ है, बड़े जोरदार तरीके से। इस स्मारक में जाने के बाद PM मोदी यहां के प्रवासी भारतीयों से भी मिले, आप जोश देख सकते हैं। और इसके बाद इन्होंने यहाँ एक स्पीच भी दी, जिस स्पीच में सबसे पहले तो उन्होंने मराठी में शुरुआत करी और उसके बाद फिर इन्होंने भारत को लेकर सारी बातें कही कि भारत में क्या वृद्धि हो रहा है। आप सुन सकते हैं इस वीडियो में।
महाराष्ट्राच्या नागरिकांच्या आणि मराठी संस्कृतीच्या प्रती पोलंडचे नागरिकांनी व्यक्त केलेला हा सन्मान आहे।
मराठी संस्कृतीत मानव धर्म आचरणाला सर्वात अधिक प्राधान्य आहे। छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रेरणा से कोल्हापुर की रॉयल फैमिली ने वलीवड़े में पोलैंड की महिला और बच्चों को शरण दी थी। वहां भी एक बहुत बड़ा कैंप बनाया गया था। पोलैंड की महिलाओं और बच्चों को कोई तकलीफ ना हो, इसके लिए महाराष्ट्र के लोगों ने दिन रात एक कर दिया था।
और आगे चलकर पोलैंड के राष्ट्र अध्यक्षों से इनकी मुलाकात होनी है। पोलैंड की यात्रा से ऐसा नहीं माना जा रहा है कि रूस किसी भी हद तक किसी भी कारण से नाराज होगा। रूस पहले ही PM Modi जा चुके हैं और इतनी कूटनीति तो राष्ट्रपति पुतिन बहुत ही अच्छे से समझते हैं। पोलैंड के बाद Ukraine जाने का प्लान है। खैर, जहां एक तरफ ये सारी चीजें चल रही हैं पोलैंड में, तो वहीं जाते जाते मलेशिया के PM ने क्या कहा है, मैं चाहती हूँ इस वीडियो को आप सुने।
And I certainly responded very positively to the proposal by Prime Minister Modi on the need to use local currency, rupees and ringgit. And I think it's time that countries in the global south wake up and depend on themselves and their comrades rather than depending on the more obsolete monetary system that has weakened our position in many fields.
ये यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हम व्यापार करेंगे करेंसी में, अपनी करेंसी में, डॉलर में व्यापार नहीं करेंगे, उस दिशा में हमें बढ़ना चाहिए। वैसे आपको बता दूं, अमेरिका ना कभी भी डॉलर को पसंद नहीं करने वाले लोगों को पसंद नहीं करता है। इतिहास में इसके बहुत सारे उदाहरण हैं। इतिहास में गद्दाफी सबसे बड़ा उदाहरण है। इतिहास में और भी कई सारे उदाहरण हैं। जो डॉलर के लिए समस्या बनता है वो अमेरिका की नज़रों में चढ़ जाता है। ऐसा लगता है जैसे मलेशिया के PM खुलेआम पंगा ले रहे हैं। पहले भी हमने आपको एक वीडियो दिखाया था जिसमें इन्होंने बहुत ही साफ साफ तरीके से बाइडेन, ब्लिंकन, यूरोपीय यूनियन के नेताओं के सामने कह दिया था कि आप इजराइल फिलिस्तीन की बात में अलग अलग हो और रूस Ukraine की बात में अलग हो। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।